Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में देख रहे gyansetu अधिगम संवर्धन कार्यक्रम pragati कार्यपुस्तिका अंग्रेजी का अध्ययन करेंगे। तो अगर चैनल पर आप नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक करें। आइए क्लास की शुरुआत करते हैं। बच्चों, जैसा कि आप जान रहे हैं, आप लोग के कमेंट से ये वीडियो अपलोड की जा रही है और ये पेज नंबर हम देख रहे हैं 24, 24 का अध्ययन कर रहे हैं। तो पहले अच्छी तरह से समझें और उसके बाद अपना वर्कबुक को तैयार करेंगे। क्या कर रहा है? थिंग्स आई डू, यहाँ क्या कर रहा है, सोचो और क्या काम करते हैं उसके बारे में हम लिखेंगे। तो write 5 sentences on things you do at home. कहता है आप 5 सेंटेंस, 5 सेंटेंसेस का मतलब होता है 5 वाक्य लिखिए। राइट मैंने लिखना होता है। ऑन थिंग्स यानी यहाँ पर, कहाँ पर, जो आप घर में काम करते हैं उसके बारे में लिखना है, 5 वाक्य लिखना है। तो पहला लिखा है I get up at 6 o'clock in the morning. तो हम सुबह में कितने बजे जगते हैं? 6 बजे को जगते हैं। ये आपका हो गया। तो इस तरह से आप एक एक करके भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो कैसे हम लिखेंगे? आप जब सुबह जब उठते हैं बच्चों तो आप करते हैं क्या, मुँह हाथ धोते हैं। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, आई लिख दीजिए, यहाँ लिखेंगे I brush, B R U S H, I brush लिखें। उसके बाद क्या करते हैं, माई टीथ, अपने हम दांत को साफ करते हैं। क्या करते हैं, आई ब्रश माई टीथ, यहाँ दे दीजिए फुल स्टॉप। ये क्या हो गया, मैं दांत ब्रश करता हूँ, मैं दांत को साफ करता हूँ, ब्रश से साफ करता हूँ, ये हो गया। और दूसरा में हम क्या लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे I take, I take bath, B A T H, I take bath. हम लोग क्या करते हैं, बाथ में जाते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, आई टेक ए बाथ। तो हम लोग कहाँ जाते हैं, हम स्नान करने जाते हैं। तो ये भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप दूसरा भी लिख सकते हैं, जो भी आप एक्टिविटी करते हैं उसी के आधार से आपको लिखना है। अब यहाँ क्या करते हैं हम सुबह में, सुबह में जब हम जगते हैं, मुँह हाथ धोते हैं, उसके बाद स्नान भी करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, हम लोग पढ़ाई करते हैं। तो लिखेंगे आई रीड ए बुक, हम क्या करते हैं, किताब को भी हम पढ़ते हैं, इस तरह भी लिख सकते हैं। उसके बाद चौथा पॉइंट क्या लिखेंगे, तो उसके बाद जब हम पढ़ लेते हैं तो हमें खेलने की इच्छा होती है, हम कुछ खेलते हैं, तो खेलने का भी काम करते हैं। तो क्या लिखेंगे, आई प्ले चेस, हम लोग क्या करते हैं, शतरंज को भी खेलते हैं। तो इस तरह भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पर दूसरा भी खेल को आप लिख सकते हैं। और पांचवा में हम क्या लिखेंगे, आई हेल्प माई मदर, हम क्या करते हैं, अपनी माँ को मदद करते हैं काम में। तो क्या लिखेंगे, आई हेल्प I help my mother, ये आपका हो गया। इस तरह से आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देख रहे बच्चों नेक्स्ट में क्या है कि write 5 sentences on things you do on a picnic. अगर आप पिकनिक पर जा रहे हैं, पिकनिक पर गए हैं, तो 5 सेंटेंस लिखिए, 5 वाक्य लिखिए। One has be done for you, यहाँ पर हम आपको एक वाक्य लिख कर बता दिए हैं। I swim in the river, हम लोग क्या करते हैं, नदी में तैरते हैं, तो ये लिख दिए। जब हम लोग पिकनिक में जाते हैं तो हम लोग कुछ ना कुछ खेल करते हैं, तो कुछ काम करते हैं, तो हम लोग मनोरंजन का काम करते हैं पिकनिक में। तो I swim in the river, हम लोग नदी में तैरते हैं। अब यहाँ लिखेंगे, आप जो भी काम करते हैं पिकनिक में वो भी आप लिख सकते हैं। तो चलिए इसमें लिखते हैं, दूसरा भी लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम इसी से पिकनिक से रिलेटेड ही चीज़ को आप लिखेंगे। तो आई प्ले, क्या लिखेंगे, आई प्ले विथ, हम खेलते हैं, तो किसके साथ खेलते हैं, आई प्ले विथ फ्रेंड्स, हम किसके साथ खेलते हैं, हम मित्र के साथ खेलते हैं। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। और 2 नंबर में आपका क्या लिखा जाएगा, तो उसके बाद जब हम पिकनिक जाते हैं तो वहाँ पर कहीं हम कुछ चीज़ देखते हैं, क्या लिखेंगे, वी गो टू, क्या लिखेंगे, वी गो टू जू। हम लोग जब पिकनिक में जाते हैं तो वहाँ हम चिड़ियाघर को भी देखते हैं। तो इस वाक्य को आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब तीसरा में क्या लिखेंगे, वी टेक, इसमें दूसरा लिख दीजिए, we take to, we take to each other. हम लोग क्या करते हैं, कुछ ऐसे भी वस्तु को देखते हैं, ईच अदर। तो ये भी आपका एक सेंटेंस हो गया। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पिकनिक में जब जाते हैं तो एंजॉय करते हैं, आनंद मनाते हैं, तो वो भी लिखेंगे आई एंजॉय, आई एंजॉय, हम लोग आनंद भी मनाते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं। और पांचवा सेंटेंस को आप क्या लिखना चाहते हैं ये भी बताइए। तो उसके बाद जब हम पिकनिक जाते हैं तो वहाँ कुछ खेल भी करते हैं, तो यहाँ क्या लिखेंगे, आई प्ले इन पार्क, हम लोग क्या करते हैं, पार्क में हम लोग खेलते हैं। तो इस तरह देखिए आप सेंटेंस को पूरा कर दिए। यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, थिंग्स आई डू, फर्स्ट में लिखा आई ब्रश माई टीथ, उसका लिखा I take a bath, I read a book, I play chess, I help my mother. उसके बाद यहाँ लिखेंगे पिकनिक पर रिलेटेड में I swim in the river, तो यहाँ पर लिखे आई प्ले विथ फ्रेंड्स। दूसरा लिखे वी गो टू जू, हम लोग चिड़ियाघर जाते हैं। We take to each other, I enjoy, I play in park. तो इस तरह से देखिए बच्चों आपका पेज नंबर 24 कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर देखा जाए, यहाँ क्या है, in the forest, in the forest जंगल में हम हैं। राइट 5 लाइन, 5 लाइन को लिखना है अबाउट द पिक्चर्स, इस पिक्चर को देखकर आपको 5 लाइन लिखना है। Use the word given below the pictures, इसमें यह पिक्चर को देखेंगे और यहाँ पर जो कुछ वर्ड दिया हुआ है इस वर्ड के सहारे से इसमें हमको वाक्य बनाने के लिए कहा रहा है।
तो यहाँ ट्रीज है, ट्रीज में पेड़े होते हैं, फ्लावर्स फूल होते हैं, ग्रास में घास होते हैं, बर्ड्स में पक्षियाँ होती है, टाइगर मैंने बाघ होता है, स्क्वायरल मैंने होता है गिलहरी और ये हाउस में होता है घर। तो ये देख रहे हैं, इस फिगर के सहारे से आपको, इस वर्ड के सहारे से सेंटेंस बनाना है। क्या सेंटेंस बनाना है? पांच सेंटेंस बनाना है, जो भी बना सकते हैं। देखिए इसमें सेंटेंस कितना बनेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात सेंटेंस बनेगा, लेकिन आपके पास स्पेस है पाँच टू, तो पाँच सेंटेंस आपको बनाना है। तो पाँच सेंटेंस कैसे इसको बनाएंगे, ध्यान से इसको देखिए। खाली आप वर्कबुक को तैयार करना नहीं है, आप पहले इसको अच्छी तरह से समझिए। यहाँ देखिए, यहाँ बाघ है, यहाँ गिलहरी है, ये आपका बगुला है, ये जिराफ भी है, जेबरा जिसको कहते हैं। तो इस तरह से यहाँ देखिए एक्टिविटी है और एक्टिविटी के सहारे आपको लिखना है। चलिए इसको लिखते हैं, क्या लिखेंगे? पहले फूल देखने में बड़ा सुंदर लगता है, तो यहाँ क्या लिख देंगे, यहाँ पर लिखिए, लिखेंगे यहाँ पर देयर आर, क्या लिखेंगे, फूल बहुत सुंदर है तो देयर आर ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल क्या लिखेंगे, कैसा लग रहा है flower, F L O W E R, there are beautiful flowers. यहाँ जो फूल देख रहे हैं ना, बहुत ही सुंदर देखने में लग रहा है, तो इसको आप इस तरह से आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेंटेंस कुछ भी बना सकते हैं जो कि इसी फिगर के सहारे आपको बनाने के लिए कहा रहा है। तो इसको लिख देंगे there are beautiful flowers, complete हो गया। अब दो नंबर में क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर लिख दीजिए there, there are so many, there are so many trees. यहाँ क्या है, बहुत कुछ ऐसे जगह पर हैं जंगल में जो कि कोई वृक्ष भी दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे वृक्ष भी दिखाई दे रहे हैं, इसको भी आप लिख सकते हैं। तीन में क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख दीजिए grass, grass are grown, G R O W N grown on the, on the land. क्या है लैंड मैंने जमीन पर क्या है, विभिन्न प्रकार के घासें दिखाई दे रहा है, ये उगे हुए घास को दिखाई दे रहे हैं, तो उसका हम वर्णन कर लिए। अब इसमें फोर्थ में हम क्या लिखेंगे, तो उसी से रिलेटेड हमको लिखना है। तो फोर्थ में आप लिख सकते हैं बर्ड्स फ्लाई, क्या करते हैं, पक्षियाँ उड़ रहे हैं, उड़ते हैं, तो क्या लिखेंगे birds fly, F L Y birds fly. यहाँ देखिए पक्षी भी जहाँ तहाँ दिखाई दे रहे हैं, ये भी आपको उड़ते नजर आ रहे हैं, तो उसको भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ देखिए बर्ड्स लिखा है, इस पर हमको बनाना है। तो बर्ड्स क्या करते हैं, उड़ने का काम करते हैं, उड़ रहे हैं, तो पक्षियाँ उड़ती है। अब इसमें क्या बनाएंगे, टाइगर है, यहाँ देखिए टाइगर है, तो टाइगर यहाँ भी लिखा हुआ है, इससे हमको कुछ वाक्य बनाना है। कौन सा वाक्य बनाएंगे, चलिए कोई दिक्कत नहीं, लिखिए अच्छी तरह से। लिखेंगे द टाइगर द टाइगर इज सिटिंग, क्या कर रहे हैं बाघ, अच्छी तरह से बैठे हुए हैं। ये क्या है, यहाँ पर देखिए बैठे हैं, देखिए ये पैर आगे किया है, ये बैठा हुआ है। ये क्या है, द टाइगर इज सिटिंग। क्या क्या लिखे बच्चों ध्यान से देख लीजिए। देयर आर ब्यूटीफुल फ्लावर, दो में लिखेंगे देयर आर सो मेनी ट्रीज, तीन में लिखेंगे grass are grown on the land, fourth में लिखेंगे बर्ड्स फ्लाई, पक्षियाँ उड़ती है, फाइव में लिखेंगे द टाइगर इज सिटिंग। तो ये पांच वाक्य बनाने के लिए कहा रहा था, आपका ये कंप्लीट हो गया। ये आपका जंगल से रिलेटेड था, इस तरह से आप लिख सकते हैं। अगर आपको निबंध लिखने के लिए आएगा तो ये पांच भी लाइन लिखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा, नंबर भी मिल जाएगा। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। बच्चों नेक्स्ट क्लास में हम लेके आएंगे, ये देख रहे हैं आर्टिकल के बारे में पढ़ेंगे, ए और ए एन के बारे में पढ़ेंगे, और नेक्स्ट क्लास में भी पढ़ेंगे इसके बारे में। ये पेज नंबर 27 का भी पढ़ेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और मन लगाकर आप अपना स्टडी को कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्लास में ये जो देख रहे हैं इसका भी हम अध्ययन करेंगे ऑन ए पिकनिक, तो इसके बारे में भी आपको सारे सोल्यूशन को दिया जाएगा। तो बच्चों वीडियो को शेयर जरूर करें, अगर पसंद आवे तो लाइक जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों न्यू क्लास में। Thank you for watching my video.